मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं कि 12 साल बाद गुरु ग्रह बृहस्पति का जो राशि परिवर्तन होने जा रहा है, वो अपनी राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, तो उसका 12 राशियों पर क्या अलग-अलग प्रभाव रहने वाला है और जिनके लिए भी अशुभ प्रभाव हो और जो भी ऐसे लोग चाहते हो कि उनके लिए बृहस्पति शुभ है और उनको उसका और अधिक लाभ मिले, तो उसके लिए क्या आपको सरल 5 रामबाण उपाय करने चाहिए वो भी बताऊंगा। और आपकी राशि के अनुसार कैसा इसका प्रभाव रहेगा राशि परिवर्तन का अगले एक साल तक, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो आज हम लोग जानकारी करेंगे कि लगभग 12 वर्ष बाद 13 अप्रैल को तीन बजकर के अड़तालीस मिनट पर अपनी स्वराशि मीन में गुरु ग्रह बृहस्पति देवता प्रवेश कर रहे हैं। इससे पहले ये मई 2010 से मई 2011 के मध्य मीन राशि में गोचर कर चुके हैं। उसके उपरांत अब पुनः मीन राशि में आए हैं, जिसके लिए, जिसके फलस्वरूप कई राशियों के लिए हंस योग का निर्माण होगा। इस राशि पर ये 23 अप्रैल 2023 तक गोचर करेंगे, उसके बाद मेष राशि में ये प्रवेश कर जाएंगे। बृहस्पति देवता का ये राशि परिवर्तन हम सभी लोगों के ऊपर किस तरीके से सीधा-सीधा इसका असर दिखाई देगा, सभी 12 राशियों के लिए क्या इसका प्रभाव रहेगा, गोचर काल कैसा रहेगा, ये इस बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि से 12वें व्यय भाव में गोचर करते हुए बृहस्पति का प्रभाव कई मायनों में बेहतरीन रहेगा। धर्म और आध्यात्म के प्रति आपकी रुचि बढ़ाएगा। विदेश यात्रा अथवा विदेशी नागरिकता के लिए किए गए प्रयास भी आपके इस दौरान सफल होंगे। अत्यधिक खर्च के कारण आर्थिक तंगी का भी सामना आपको करना पड़ सकता है, किंतु महंगी वस्तुओं का जो है आप क्रय करेंगे। महंगी चीजें इस दौरान आपको पसंद आने लग जाएंगी, आपके शौक थोड़ा महंगे हो जाएंगे। जमीन जायदाद अथवा मकान वाहन में भी धन का निवेश आप करना चाह रहे हैं तो ये समय आपके लिए अनुकूल रहेगा, इस दौरान आप कर सकते हैं। गुप्त शत्रुओं से बचना होगा और विवादित मामले बाहर आपको सुलझा लेने चाहिए। कोर्ट कचहरी तक ना जाएं क्योंकि ये आपके खिलाफ जा सकते हैं, आपके विरुद्ध जा सकते हैं। इस दौरान आपको पैतृक संपत्ति का लाभ भी मिलेगा। आपके लिए यह समय बहुत अनुकूल कहा जा सकता है। परिवार में सुख समृद्धि आएगी। व्यापारियों के लिए मुनाफे के योग हैं और नौकरी पेशा लोगों के लिए करने वाले जातकों को पदोन्नति मिलेगी। भूमि या घर की खरीदारी के लिए यह समय आपके लिए शुभ और अनुकूल कहा जाएगा।
अब बात बृहस्पति वृषभ राशि की। वृषभ राशि से एकादश लाभ भाव में गोचर करते हुए बृहस्पति का प्रभाव आपके लिए किसी वरदान से कम नहीं है। आय के साधन तो बढ़ेंगे ही, काफी दिनों से दिया गया धन भी आपका वापस मिलेगा, उच्चाधिकारियों से सहयोग मिलेगा, परिवार के वरिष्ठ सदस्यों के प्रति जिम्मेदारियों का निर्वहन आप बहुत अच्छी तरीके से कर पाएंगे। विद्यार्थियों और प्रतियोगिता में बैठने वाले छात्रों के लिए भी ये समय बेहतरीन होगा। प्रेम संबंध के मामलों में प्रगाढ़ता आएगी, संतान संबंधी चिंता जो है वो दूर होगी और नव दंपत्ति के लिए संतान प्राप्ति एवं प्रादुर्भाव के योग इस दौरान बनेंगे। इस दौरान आपको कार्यस्थल पर सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। नई नौकरी का प्रस्ताव भी आपको आ सकता है। नौकरी पेशा लोगों को पदोन्नति मिल सकती है और ये समय नया व्यवसाय आरंभ करने के लिए आपके पक्ष में होगा। कार्यशैली में सुधार होगा। आपके ऑफिस में आपकी कार्यशैली, आपकी गतिविधियों की बहुत सराहना, बहुत तारीफ आपको प्राप्त होगी। आपके बॉस वगैरह आपसे बहुत प्रभावित, बहुत प्रसन्न रहेंगे। अब बात करते हैं मिथुन राशि की कि मिथुन राशि वाले जातक लोगों को ये बृहस्पति का राशि परिवर्तन कैसा प्रभाव देगा। मिथुन राशि से दशम भाव में, कर्म भाव में गोचर करते हुए बृहस्पति आपके लिए पद और गरिमा की वृद्धि कराएंगे। सरकारी विभागों में प्रति प्रतीक्षित कार्य से कार्य तो संपन्न होंगे ही, किसी सरकारी टेंडर के लिए आवेदन करना हो तो वो भी, उसके लिए भी ये समय आपके लिए बहुत अनुकूल कहा जाएगा। नौकरी में स्थान परिवर्तन अगर आप चाह रहे हैं तो भी अवसर आपके अनुकूल रहेगा। झगड़े, वाद विवाद तथा कोर्ट कचहरी से संबंधित मामलों में निर्णय आपके पक्ष में आने के संकेत मिलते हैं। चुनाव से संबंधित कोई निर्णय लेना चाह रहे हो तो सफलता की संभावना सर्वाधिक रहेगी। यानी राजनीति के क्षेत्र में भी जिस भी विषय में आप, जिस भी क्षेत्र में काम करते हो उस क्षेत्र से जुड़ी हुई राजनीति अगर आप करना चाहते हैं तो उसमें भी आपको सफलता मिलेगी। कुल मिलाकर के मिथुन राशि के लिए भी ये समय काफी हद तक अच्छा कहा जा सकता है। अब बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि से नवम भाव में भाग्य स्थान में गोचर करते हुए बृहस्पति का प्रभाव आपके लिए किसी वरदान से कम नहीं है। भाग्योन्नति तो होगी ही होगी। कोई भी बड़े से बड़ा कार्य आरंभ करना हो अथवा किसी नए अनुबंध पर हस्ताक्षर करना हो तो वह भी आपके लिए सुपरिणामदायक होगा। धर्म और आध्यात्म में रुचि बढ़ेगी। धार्मिक ट्रस्ट तथा सामाजिक कार्यों में भी बढ़ चढ़ करके आप हिस्सा लेंगे और दान पुण्य भी करेंगे। विदेशी कंपनियों में सर्विस अथवा नागरिकता के लिए किया गया प्रयास इस दौरान आपके लिए सफल रहेगा। इस समय आपके लिए कुल मिलाकर के अच्छा रहने वाला ये समय कहा जा सकता है। आपको व्यापार और नौकरी में लाभ मिलेगा। व्यर्थ की यात्रा से आपको इस दौरान बच करके रहना चाहिए। बिना मतलब के तनाव भरी, टेंशन भरी, थकान भरी यात्राओं में आपका समय और पैसा दोनों नष्ट हो सकता है। इससे आपका स्वास्थ्य भी प्रभावित होगा। तो वैसी ही यात्रा, वही यात्रा का चुनाव करें जो आपके हित में हो। आपको समझ लेना चाहिए कि इस यात्रा से आपका कितना लाभ हो सकता है, तो अपना पहले से कैलकुलेशन करके ही कोई ट्रैवल आपको प्लान करना चाहिए।
अब बात सिंह राशि की। सिंह राशि से अष्टम यानी आयु भाव में गोचर करते हुए बृहस्पति का प्रभाव बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता है। उतार चढ़ाव की अधिकता रहेगी। स्वास्थ्य के प्रति भी आपको सावधान रहना होगा। आपके अपने ही लोग आपके खिलाफ षड्यंत्र करते रहेंगे, किंतु इन सबको परास्त करते हुए आप कीर्ति पताका फहराने में, यश कीर्ति प्राप्त करने में सफल होंगे। विद्यार्थियों एवं प्रतियोगिता में बैठने वाले छात्रों को परीक्षा में अच्छे अंक लाने के लिए कठिन प्रयास करने होंगे। संतान संबंधी चिंता इस दौरान आपको परेशान कर सकती है। प्रेम संबंधों के मामले में भी थोड़ा सा उदासीन रहने वाला ये समय होगा। आपकी लव लाइफ वगैरह या मैरिड लाइफ वगैरह बहुत ज़्यादा अच्छी इस दौरान नहीं रहे, ऐसी स्थिति आपके लिए बनती है। तो जो अंत में उपाय आपके लिए बताऊंगा वो आपको ज़रूर करना चाहिए। अब बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि से सप्तम भाव यानी दाम्पत्य भाव में गोचर करते हुए बृहस्पति आपको कई तरह के सुखद आश्चर्य का सामना करवाएंगे, अनुभव करवाएंगे। परिवार में मांगलिक कार्यों का सुअवसर आएगा। विवाह संबंधी वार्ता जो चल रही थी वह सफल होगी। ससुराल पक्ष से भी सहयोग मिलेगा। इस अवधि के मध्य किसी भी तरह के साझा व्यापार करना अगर आप चाह रहे हैं तो उसके लिए बृहस्पति का प्रभाव अनुकूल रहेगा। केंद्र अथवा राज्य सरकार के विभागों में प्रतीक्षित कार्य संपन्न होंगे। सरकारी टेंडर के लिए आवेदन करना हो तो सफलता के योग आपके लिए दिखते हैं। अब बात तुला राशि की। तुला राशि से छठे भाव यानी शत्रु भाव में गोचर करते हुए बृहस्पति का प्रभाव कई तरह से उतार चढ़ा का चढ़ाव का सामना आपको करवाएगा। कार्य व्यापार की दृष्टि से तो यह बेहतर होगा, किंतु गुप्त शत्रुओं की अधिकता इस दौरान रहेगी। आपके अपने ही लोग नीचा दिखाने का प्रयास आपको करते रहेंगे, यद्यपि वह सफल नहीं हो पाएंगे, आपको फिर भी उनसे सावधान रहना चाहिए। स्वास्थ्य के प्रति चिंतनशील रहें। ननिहाल पक्ष से सुखद समाचार मिलेगा। यात्रा देशाटन का लाभ होगा। विदेशी कंपनियों में सर्विस अथवा विदेश में नागरिकता के लिए अगर आप प्रयास कर रहे हैं तो उसमें आपको बड़ी सफलता प्राप्त हो सकती है। अब बात वृश्चिक राशि की। वृश्चिक रा, राशि के जातक लोगों के लिए पंचम भाव यानी विद्या भाव में गोचर करते हुए बृहस्पति का प्रभाव आपके लिए किसी वरदान से कम नहीं है। कोई भी बड़े से बड़ा कार्य आरंभ करना हो अथवा किसी अनुबंध पर हस्ताक्षर करना हो, नौकरी में परिवर्तन करना हो, तो भी हर तरह से सफलता आपके कदमों में होगी। विद्यार्थियों एवं प्रतियोगिता में बैठने वाले छात्रों के लिए भी समय बहुत अनुकूल कहा जा सकता है। संतान संबंधी चिंता में कमी आएगी। नव दंपति के लिए संतान प्राप्ति एवं प्रादुर्भाव के योग दिखाई देते हैं। सम्मान में सामाजिक सम्मान, मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। सामाजिक कद बढ़ेगा। इस गोचर के चलते जिसके प्रभाव से आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी होगी। व्यापार में विस्तार के योग दिखते हैं। नौकरी में तरक्की मिलने की संभावना आपके लिए बनती है। परिवार में खुशहाली बनी रहे, ऐसे योग आपके लिए दिखाई देते हैं।
अब बात धनु राशि की। धनु राशि से चतुर्थ यानी सुख भाव में गोचर करते हुए गुरु ग्रह कार्यक्षेत्र में कई तरह के अप्रत्याशित परिणामों को आपको लाभ करवाएंगे, उससे सामना करवाएंगे। मित्रों तथा संबंधियों से सुखद समाचार की प्राप्ति होगी। जमीन जायदाद से जुड़े मामलों में वाद विवाद आपके पक्ष में होगा। घर बम, जिसको भवन भूमि वाहन कहते हैं, मकान और वाहन का भी क्रय अगर आप करना चाह रहे हैं तो उस दृष्टि से यह गोचर जो होगा आपके लिए अनुकूल फलदायी आपके लिए सिद्ध होने वाला है। शैक्षणिक कार्यों में पूर्ण सफलता आपको प्राप्त होगी। यद्यपि सफलताओं का सिलसिला तो अनवरत चलता रहेगा, किंतु किसी न किसी कारण से परिवार में कलह और मानसिक अशांति का सामना भी आप करेंगे, जिसके प्रभाव से आपके जीवन में सुख सुविधाओं की बढ़ोतरी के योग दिखाई देते हैं। संपत्ति की खरीदारी आप कर सकते हैं। नौकरी व व्यापार में उन्नति के योग बनेंगे। अविवाहित लोगों के लिए विवाह आदि के प्रस्ताव आने की संभावना भी इस दौरान ज़्यादा बन जाती है। अब बात मकर राशि की। मकर राशि के जातक लोगों के लिए आपकी राशि से तृतीय यानी पराक्रम भाव में गोचर करते हुए बृहस्पति आप में अदम्य साहस और ऊर्जा शक्ति का भंडार भर देंगे। परिवार में छोटे भाइयों से सहयोग मिलेगा। आपके द्वारा लिए गए निर्णय और किए गए कार्यों में आपको सराहना प्राप्त होगी। सामाजिक पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। स्वास्थ्य के प्रति चिंतनशील रहना चाहिए। स्वास्थ्य का ध्यान रखें। अपनी जुझारू प्रवृत्ति के बल पर विषम परिस्थितियों में भी आप आसानी से नियंत्रण पालेंगे। यात्रा देशाटन का लाभ मिलेगा। धर्म और आध्यात्म में रुचि बढ़ेगी। संतान संबंधी चिंता जो आपको परेशान किए हुए उससे आपको इस दौरान मुक्ति मिल जाएगी। अब बात कुंभ राशि की। कुंभ राशि से द्वितीय यानी धन भाव में गोचर करते हुए बृहस्पति काफी दिनों से चले आ रहे आपके प्रतीक्षित संकल्प को पूर्ण करने में सहायक सिद्ध होंगे। जो भी रुके हुए काम थे वो इस दौरान पूरे हो सकते हैं। विलासितापूर्ण तथा स्वर्ण आभूषण जैसी वस्तुओं के खरीदने और खरीदने पर अधिक धन खर्च कर, होने की स्थिति दिखती है। अपनी वाणी कुशलता के बल पर किसी भी परिस्थिति को आसानी से आप नियंत्रित कर लेंगे। परिवार में नए मेहमान के आगमन से माहौल खुशनुमा रहेगा। अचल संपत्ति की प्राप्ति के योग दिखते हैं। किसी भी तरह के विवादित मामले आपस में ही सुलझा लेंगे तो ज़्यादा समझदारी होगी। ये समय आपके लिए अच्छा रहेगा। नौकरी करने वाले जातकों की सैलरी में वृद्धि के योग दिखाई देते हैं। परिवार में खुशियां आएंगी। पैतृक संपत्ति का आपको बहुत अच्छा लाभ मिले, ऐसे योग आपके लिए बन रहे हैं। अब बात मीन राशि की। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए अपनी ही राशि में गोचर करते हुए बृहस्पति देवता हंस योग का निर्माण करेंगे, इसलिए यह वर्ष आपके लिए पूर्ण रूप से वरदान के जैसा सिद्ध होगा जब तक आपकी राशि में रहेंगे। अपनी कार्यकुशलता और ऊर्जा शक्ति का सदुपयोग करते हुए बड़े से बड़ा संकल्प लेने से आप पीछे न हटें। नया कार्य भी आप आरंभ करना चाहते हो तो निर्णय लेने में बहुत विलंब न करें। सफलता आपकी प्रतीक्षा में है। सामाजिक मान सम्मान पद प्रतिष्ठा बढ़ने की स्थिति दिखती है। चुनाव संबंधी निर्णय लेना हो तो उसमें भी आप पूर्णतः सफलता प्राप्त करेंगे। प्रेम संबंधी मामलों में प्रगाढ़ता आएगी। संतान संबंधी चिंता इस दौरान दूर होगी। संतान प्राप्ति के योग बहुत प्रबल बनते हैं। इस गोचर से आपके व्यक्तित्व में निखार आएगा।
आपकी मेहनत के अनुरूप आपको सफलता प्राप्त होगी। व्यवसाय में चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। आमदनी में विशेष वृद्धि के योग आपके लिए दिखाई देते हैं। तो दोस्तों, ये तो बात रही कि हम लोगों ने जाना कि बृहस्पति का गोचर जो होगा वो 12 राशियों पे किस किस तरीके से प्रभाव डालेगा। कुछ के लिए बहुत अच्छा है, कुछ के लिए अच्छा है, कुछ के लिए खराब है, कुछ के लिए बहुत खराब है। अब मैं आपको पांच ऐसे बहुत ही सरल टोटके बताने जा रहा हूं, जिन उपायों, जिन टोटकों को कोई भी राशि का जातक कर सकता है। जिनके लिए खराब है या बहुत खराब है वो करेंगे तो उनके लिए भी बृहस्पति देवता शुभ हो जाएंगे। जिनके लिए बृहस्पति का यह गोचर अच्छा और बहुत अच्छा है, अगर वो इन उपायों को करते हैं तो बृहस्पति देवता और मजबूत होकर के पहले से और अच्छा आपको परिणाम देने लग जाएंगे। तो कौन-कौन से सरल उपाय करने हैं, बहुत ध्यान से सुनिए। गुरु ग्रह के दोष को कम करने के लिए, अशुभ प्रभावों से मुक्ति पाने के लिए गुरुवार का व्रत रखें और उसमें पीले वस्त्र धारण करें और बिना नमक का आपको भोजन करना चाहिए। भोजन में पीले रंग की चीज़ें जैसे बेसन के लड्डू, आम जो फल होता है मैंगो, उसको आप खा सकते हैं और बेसन से बना हुआ कोई चीला वगैरह बिना नमक का बनाएं और उसको खीर वगैरह से आप खा सकते हैं। दूसरा उपाय यह है कि गुरु बृहस्पति की प्रतिमा या फोटो को पीले वस्त्र पर विराजित करें। इसके बाद पंचोपचार से उनकी पूजा करें। पूजा में केसरिया चंदन, पीले चावल, पीले फूल और भोग में पीले पकवान या फल आप अर्पित करके सच्चे मन से प्रभु की आरती करें। आपका कल्याण इस उपाय को करने से निश्चित ही होता है। गुरु ग्रह बृहस्पति का मंत्र ओम बृहस्पतये नमः मंत्र का जाप जो है रोज नियम से 108 बार आप करते रहें। कम से कम 90 दिन इस मंत्र का प्रयोग आपको जरूर करना चाहिए। गुरु ग्रह से जुड़ी हुई पीली वस्तुओं का दान करना चाहिए। पीली वस्तु जैसे सोना, हल्दी, चने की दाल, आम का फल, केला इत्यादि, इन चीज़ों का दान करेंगे। पीला वस्त्र, जनेऊ, कुछ दक्षिणा के साथ किसी ब्राह्मण को कम से कम 16 गुरुवार, तो आपको इसका फायदा बहुत अच्छा मिलेगा। इसके अलावा नियम से हर सोमवार और गुरुवार जब भी आप पूजा पाठ करते हैं तो खासतौर पर सोमवार और गुरुवार बेसन के 5 लड्डू जो है आपको भगवान शिव को समर्पित करना चाहिए। सोमवार और गुरुवार दोनों दिन करेंगे तो आपको भगवान शिव के साथ साथ गुरु ग्रह बृहस्पति की कृपा बहुत आसानी से प्राप्त होती है और किसी भी तरीके की अशुभता से आप बच जाते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको हमारे YouTube चैनल से प्राप्त होती हैं वह निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो उनको लाइक और शेयर ज़रूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण।
सब्सक्राइब करें मेरे YouTube चैनल को, साथ में बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे मेरे चैनल पर हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी उपायों के वीडियोस की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए। धन्यवाद। यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।